प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद हो आज का दिन दिखाने के लिए। एक और सुबह परमेश्वर ने हमको दिखाई है, हम उसको कोटि कोटि धन्यवाद दें। प्रेज the Lord. मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey एक नया संदेश लेकर आपके सम्मुख उपस्थित हूँ और आज का संदेश जो है वो प्रभु की, परमेश्वर की आज्ञा के विषय में है। एक आज्ञा प्रभु यीशु मसीह ने दी है मरकुस और उसका बारह अध्याय और उसके तीस पद में लिखा है कि तो प्रभु अपने परमेश्वर से सारे मन, सारे प्राण और अपने सारी बुद्धि से प्रेम रखना। ये इस आज्ञा का रहस्य क्या है, क्या समझाना चाहते हैं प्रभु यीशु मसीह, क्या बताना चाहते हैं? तो इस एकमात्र आज्ञा पर आज हम विचार करेंगे। इसीलिए आज का जो टॉपिक है वो है आज्ञा का रहस्य। इस आज्ञा का रहस्य क्या है दोस्तों, जानने के लिए आपको मेरे साथ बने रहना होगा। तो बने रहिए शुरू से अंत तक और इस पूरे संदेश को सुनिए और कुछ गुण भेद की बातें जो परमेश्वर ने मुझे प्रकट की हैं वो आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। धन्यवाद देता हूँ आप सभी का कि आप सबने अपना स्नेह, अपना प्रेम, अपना आदर मुझे दिया है और बहुत से लोग मुझसे मिलना भी चाहते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा कि मैं प्रत्येक जन से रूबरू मिल सकूँ। Praise the Lord. और आ, मैं धन्यवाद देता हूँ कि आपने जो मेरा दूसरा चैनल है उसे भी लाइक किया है और आज उसमें एक सवाल है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, ध्यान से सुनिएगा। आज का सवाल है कि रानी एस्तर जो थी उसका एक नाम और है, वो क्या नाम था? एस्तर की पुस्तक में से हम देखेंगे, तो अगर आपको पता है तो लिख दीजिए कमेंट सेक्शन में, अगर नहीं पता तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक को क्लिक कीजिए और पंद्रह सेकंड में जानिए कि रानी एस्तर का दूसरा नाम क्या था। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को फैलाने की। हमारी दो बहनें हैं, नाम रेखा और एस्तर है उनका। इन पर, इन नंबरों पर आप फ़ोन कीजिए, उनसे प्रार्थना करवाइए और परमेश्वर के अद्भुत कामों को अपने जीवन में होते हुए देखिए, आश्चर्य कर्मों को। और चाहे बीमारी हो, दुख हो, तकलीफ हो, कोई सी भी हो, कोई सी भी समस्या हो, उनसे शेयर कीजिए, वो प्रार्थना करेंगे आपके लिए आत्मा से भर के। और देखिए उनके प्रार्थना के द्वारा परमेश्वर कैसे अद्भुत काम करता है, क्योंकि बहुत सारी गवाहियाँ अभी लगातार आ रही हैं। Praise the Lord. तो आइए आज के वचन को शुरू करने से पहले एक छोटी सी प्रार्थना करेंगे हम। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज के दिन के लिए जो तूने दिखाया है। प्रभु, आज के इस वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर, मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बातें आज के इस वचन में छिपी है वो हम पे प्रकट करना प्रभु, ताकि उन गूढ़ भेद की बातों को हम जानें और अपने जीवन को उसी के अनुसार गुजारने वाले बन सकें।
प्रभु जी जितने भी लोग आज के इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ प्रभु जी। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियों को, दुख दर्दों को प्रभु जी, क्लेशों को प्रभु जी, मनमुटाव को, तफरकों को और प्रभु जी बांझपन को, नशे को, बेरोजगारी को हर एक के घर से दूर कर दे मेरे प्रभु। और जिन घरों से लोग चले गए हैं, दूर हैं प्रभु जी, या तो प्रभु जी नाराज़ होकर गए हैं या वापस नहीं लौटे हैं, उन सबको प्रभु तो वापस फेर कर ला प्रभु, ताकि तेरे बच्चे गवाही दे सकें कि प्रभु ने हमारे जीवन में बड़ा काम किया है। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया है। प्रभु यीशु के नाम से माँगता हूँ, आमीन, आमीन, फिर आमीन। Praise the Lord. तो बहुत ही सुंदर वचन है आज का, और ये यीशु मसीह की एक आज्ञा है। जब हम पढ़ते हैं मरकुस की पत्री में, मरकुस रचित सुसमाचार और उसका बारहवें अध्याय, और हम जब उसकी तीस आयत पढ़ते हैं तो यहाँ देखिए लिखा क्या है। यहाँ लिखा है, और तू प्रभु अपने परमेश्वर से अपने सारे मन से और अपने सारे प्राण से और अपने सारी बुद्धि से और अपनी सारी शक्ति से प्रेम रखना। अपनी सारी शक्ति। चार बातें प्रभु यीशु मसीह ने यहाँ बताई है कैसे हमने परमेश्वर से प्रेम रखना है। Praise the Lord. तो हम देखते हैं कि भजन संहिता 119 अध्याय और उसके छियानवे पद से मैं आज के इस वचन को, आज के संदेश को शुरू करना चाहता हूँ। यहाँ पर हम देखेंगे भजन संहिता 119 अध्याय और उसका 96 लिखा है कि जितनी बातें पूरी जान पड़ती हैं उन सबको तो मैंने अधूरी पाया है। जितनी बातें लगता है कि ये सब कंप्लीट हो गया, लेकिन दाऊद कहता है वो मुझे अधूरी लगती हैं। लेकिन लिखा आगे, परंतु तेरी आज्ञा का विस्तार बड़ा है, बड़ा है तेरी आज्ञा का। तीन बातें हैं, आज्ञा, विस्तार, बड़ा। बड़ा हम सब जानते हैं किसे कहते हैं, आज्ञा भी हम सब जानते हैं किसे कहते हैं, विस्तार किसे कहा जाता है। विस्तार कहा जाता है ब्यौरे को, कि कोई बात हम विस्तार से अगर बता रहे हैं किसी को तो एक एक पॉइंट उसको हम बताएँगे, और उसे हम इंग्लिश में कहते हैं डिटेल। और एक और शब्द है एक्सप्लेशन, और हम इसे स्प्रेड भी कह सकते हैं, विस्तार, फैलाव। तो आज्ञा का विस्तार तो बहुत बड़ा है, छोटी सी बात पर ख़त्म नहीं हो जाती बात कि परमेश्वर की आज्ञा का पालन करो, परमेश्वर की आज्ञा का पालन करो। यहाँ पर बात समाप्त नहीं हो जाती। उस आज्ञा के अंदर क्या है, उसका विस्तार क्या है, उसका फैलाव क्या है, उसकी डिटेल क्या है, वो जानना बहुत ज़रूरी है। तो आज इसी विषय पर हम बातचीत करेंगे। तो आइए वापस चलते हैं मरकुस रचित सुसमाचार उसके बारहवें अध्याय में और तीस पद।
लिखा है कि तू, यानी कि मैंने आपको कई बार बताया है, जहाँ पर तू, तेरे, तुम्हारे शब्द आया है या आप शब्द आया है, वो परमेश्वर का वचन उससे बात कर रहा है जो वचन को पढ़ रहा है या सुन रहा है। तो अगर यहाँ पर लिखा है कि तू, यानी कि वो किससे बात कर रहा है? मुझसे। मैं यहाँ ऐसे कह सकता हूँ, हे Raj Massey और Raj Massey, प्रभु अपने परमेश्वर से सारे मन से और सारे प्राण से और अपनी सारी बुद्धि से और अपनी सारी शक्ति से प्रेम रखना। ये पहली आज्ञा है जो यीशु मसीह ने बताई है कि किस प्रकार से हमें परमेश्वर से प्रेम रखना। चार बातें यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह ने रखी हैं, और वो है मन, प्राण, बुद्धि और शक्ति। और ये चारों चीज़ें बहुत विशेष दर्जा रखती हैं हमारे जीवन में। हमारे पास मन है जो अच्छा भी सोचता है और बुरा भी सोचता है। हमारे पास प्राण है जो हमें जीवित रखता है, जिसे जान कहा जाता है, या अगर बाइबल के भाषा में सुन ऐसे देखें तो इसे लहू कहा जाता है। प्राण लहू को कहते हैं। बुद्धि हम सबके पास है। हमारी बुद्धि कभी बिगड़ जाती है, कभी समझदार हो जाते हैं हम, कभी अच्छे काम करने लगते हैं, कभी बुद्धि भ्रष्ट हो जाए तो हम बुरे कामों में भी लिप्त हो जाते हैं। तो ये बुद्धि भी हमारे पास। और चौथी चीज़ है शक्ति, बल, सामर्थ्य जो परमेश्वर हमको देता है। परमेश्वर के शक्ति के बिना, परमेश्वर की दी हुई सामर्थ्य के बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो ये चार बातें यीशु मसीह ने एक एक आज्ञा के अंदर डाल दी। ये आज्ञा है, इसे मानो, ये आज्ञा है, ठीक है। लिखा है, और तू प्रभु अपने परमेश्वर से, यहाँ परमेश्वर के प्रेम की बात हो रही है, मनुष्य से नहीं। परमेश्वर से हमें कैसा प्रेम रखना है, परमेश्वर से हमें कैसा प्रेम रखना है, ये बात प्रभु यीशु मसीह हमें समझा रहे हैं। क्योंकि यदि हमारा प्रेम परमेश्वर से है तो हमें ये चारों बातों को अच्छी तरह से जानने की ज़रूरत है। Praise the Lord. तो सबसे पहले आता है मन। लिखा है कि तू प्रभु अपने परमेश्वर से अपने सारे मन से प्रेम रखना, सारे मन, जरा सा भी कोई संदेह ना हो, ये मन कहीं और ना लग रहा हो, ये मन कहीं और ना भटक रहा हो, इस मन में कोई और ना आकर बैठा हो, ये मन चंचल बनकर इधर उधर ना भाग रहा हो, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ परमेश्वर का वास हो। ये मन सिर्फ परमेश्वर के बारे में सोचे, ये मन सिर्फ परमेश्वर से बातचीत करे, ये मन सिर्फ वो काम करे जो परमेश्वर को अच्छे लगते हैं। यही परमेश्वर का प्रेम है। यीशु मसीह यही इस आज्ञा में बता रहे हैं। इस मन में क्या-क्या भरा पड़ा है, आइए देखते हैं। मरकुस, इसी में देखेंगे, मरकुस के पत्री सात अध्याय बीस पद से मैं पढ़ूंगा।
यहाँ लिखा है, फिर उसने कहा कि जो मनुष्य में से निकलता है वही मनुष्य को अशुद्ध करता है, क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष्य के मन से बुरी बुरी चिंता, व्यभिचार, चोरी, हत्या, पर स्त्रीगमन, लोभ, दुष्टता, छल, लुचपन, कुदृष्टि, निंदा, अभिमान और मूर्खता निकलती है। कहाँ से? मन में से। अब इसी मन को यीशु मसीह ने आज्ञा में डाला है और कहा है तू इस मन से परमेश्वर से प्रेम रखना। तो अगर हमें परमेश्वर से प्रेम रखना तो ये कोई भी इनमें से एक भी बात हमारे मन में नहीं होनी चाहिए। सारे मन का मतलब क्या है कि ये एक भी गंदगी हमारे मन में नहीं होनी चाहिए। और आगे लिखा है कि ये सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती हैं और मनुष्य को अशुद्ध कर देती हैं। और अशुद्धता का पवित्रता से कोई भी मेलजोल नहीं है, क्योंकि परमेश्वर तो पवित्र है। Praise the Lord. तो यहाँ पर मैं फिर से पढ़ता हूँ, यहाँ लिखा भीतर से अर्थात मनुष्य के मन से बुरी बुरी चिंताएं। अगर बुरी बुरी चिंताएं मन में हैं तो हम परमेश्वर से प्रेम नहीं करते। बहुत हम कह सक कहते रह कह, कहते हों कहते रहें कि मैं परमेश्वर से प्रेम रखता हूँ, मुझे बहुत प्रेम है परमेश्वर से, मैं उससे बातचीत किए बिना रह नहीं सकता, मैं उससे बातचीत किए बिना रह नहीं सकती, मैं प्रार्थना किए बिना नहीं रह सकती, मैं बाइबल पढ़े बिना नहीं रह सकता, नहीं रह सकती। लेकिन मन में क्या है ये हमें जांचने की ज़रूरत है, क्योंकि यीशु मसीह ने कहा सारे मन से प्रेम रखना है, कहीं हिस्सा नहीं छोड़ देना, एक हिस्सा नहीं छोड़ देना। एक बार एक पास्टर जी एक किसी को बपतिस्मा दे रहे थे तो उसने एक हाथ अपना बाहर रखा। जब पास्टर जी डुबकी देने लगे तो पास्टर जी ने पूछा, भाई ये हाथ क्यों बाहर रखा, पूरा डुबाना तुमको। कह रहा नहीं पास्टर जी मुझे अभी किसी से बदला लेना है। तो जरा सी भी गलती हमारे लिए घातक सिद्ध होगी। कहते हैं ना, एक संसारिक कहावत है कि सावधानी हटी और दुर्घटना घटी। तो सावधानी से चलना होगा अपने मन के प्रति। हमें अपने सारे मन से परमेश्वर को प्रेम रखना है, उसमें जरा सी भी एक बाल बराबर भी कमी ना हो। लिखा है कि बुरी बुरी चिंता व्यभिचार। ये मन में अगर व्यभिचार है तो कैसे परमेश्वर से प्रेम रखते हैं? वो तो मन तो फिर व्यभिचार के बारे में सोचेगा, गलती सोचेगा, किसी के सुंदर चेहरे को अपने मन में लाकर व्यभिचार करेगा, तो परमेश्वर कहाँ से आएगा वहाँ पर? कैसे परमेश्वर से हम प्रेम कर सकते हैं? दूसरी चीज़ है चोरी। हम चोरी भी, चोरी, यहाँ पर चोरी और हत्या का अलग संदेश है, इसके बारे में मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ बहुत, और एक बार फिर से अगर आप चाहेंगे तो मैं बनाऊंगा। चोरी, हत्या, पर स्त्री गमन, दूसरी स्त्रियों के साथ संबंध बनाना। अपने घर में स्त्री है, लेकिन दूसरी स्त्रियों के ऊपर आकर्षित हो जाना, मोहित हो जाना और उनके साथ ललायित हो जाना संबंध बनाने के लिए, ऐसी परिस्थिति में क्या हम परमेश्वर से प्रेम करेंगे अपने सारे मन से? नहीं करेंगे, क्योंकि हमारा ध्यान तो उसी पर होगा कि किस प्रकार से इनके साथ एक डेट फिक्स की जाए। क्योंकि परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने कहा है कि सारे मन से प्रेम रखना है, जरा सी भी जगह खाली ना रहे, सारे मन से। और आगे लिखा है कि लोभ, लालच भी नहीं होना है मन में, है ना। हम दस आज्ञाओं में जानते हैं, परमेश्वर ने आज्ञा आज्ञा दी मूसा के द्वारा इजरायलियों को, तो उसमें एक आज्ञा है कि तू लालच ना करना, न किसी के घर का, न किसी की स्त्री का, न किसी के खेत का। कोई सा भी लालच अगर अगर हमारे अंदर है तो हम सारे मन से परमेश्वर को प्रेम नहीं करते। फिर आगे लिखा है कुदृष्टि, सॉरी दुष्टता, छल, छल कपट कितना करते हैं हम लोग, लुचपन, कुदृष्टि यानी गंदी नज़र से किसी को देखना, निंदा, बुराइयां करना, पीठ पीछे चुगलियां करना, अभिमान, घमंड करना और मूर्खता निकलती है। मूर्खता की बातें, मूर्खता की बातें किसे कहते हैं? ये व्यर्थ के हंसी ठट्टे मजाक जो हम रील्स में या शॉर्ट वीडियोस में देखते हैं, गंदगी को देखकर हंसना, ये है मूर्खता। ये अंदर से निकलती है और हमें अशुद्ध कर देती है। तो सबसे पहली बात क्या है? अपने मन को शुद्ध करें। हम पढ़ते हैं नीति वचन चार की तेईस आयत में लिखा है, सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत, बेस, जड़ यही है। तो यहीं से सब कुछ होता है। तो मन से, सारे मन से प्रेम रखना हमने परमेश्वर से, जरा सी जगह खाली नहीं छोड़नी है। दूसरी चीज़ है कि सारे प्राण से परमेश्वर से प्रेम रखना। प्राण किसको कहते हैं? जीवन को, जान। जब कोई किसी की डेथ होती है तो ऐसे कहा जाता है कि उसकी जान निकल चुकी है, उसके प्राण निकल गए। यीशु मसीह के विषय में भी कहा कि उसने अपने प्राण छोड़ दिए, अपनी जान को छोड़ दिया, यानी कि जो अंदर प्राण ही हमारी जान है। तो लिखा है, हम देखते हैं भजन संहिता 116 अध्याय चार से आठ पद तक मैं पढ़ूंगा। भजन संहिता 116 अध्याय, यहाँ लिखा है, ध्यान से सुनिएगा। तब मैंने यहोवा से प्रार्थना की कि हे यहोवा, विनती सुनकर मेरे प्राण को बचा ले, क्योंकि प्राण जो है उसे बचाना बहुत ज़रूरी है। इस पर किसी और का कब्जा ना हो जाए। ये प्राण हमारा, ये हमारी जान कहीं और जगह जाकर हमारे जीवन को तहस नहस ना कर दे। दाऊद यहाँ पर प्रार्थना करता है कि तब मैंने यहोवा से प्रार्थना की कि हे यहोवा, विनती सुनकर मेरे प्राण को बचा ले। यहोवा अनुग्रहकारी और धर्मी है और हमारा परमेश्वर दया करने वाला है। यहोवा भोलों की रक्षा करता है। जब मैं बलहीन हो गया तब उसने मेरा उद्धार किया। हे मेरे प्राण, तू अपने विश्राम स्थान में लौटा, क्योंकि यहोवा ने तेरा उपकार किया है। और आठ आयत में देखिए क्या लिखा है, तूने तो मेरे प्राण को मृत्यु से, मेरी आंख को आंसू बहाने से और मेरे पांव को ठोकर खाने से बचा लिया है।
तो सारे प्राण से भी हमें परमेश्वर से प्रेम रखना है। तीसरी चीज़ है बुद्धि। हम देखते हैं दूसरा कुरिन्थियों चार अध्याय और उसका चार ही पद, यहाँ इस प्रकार से लिखा है, और उन अविश्वासियों के लिए जिनकी बुद्धि को इस संसार के ईश्वर ने अंधी कर दी है, ताकि मसीह जो परमेश्वर का प्रतिरूप है उसके तेजोमय सुसमाचार का प्रकाश उन पर ना चमके। ये बुद्धि को बिगाड़ने वाला शैतान है। ये हमारी बुद्धि में, हमारे समझ में, हमारे मन में घुस जाता है और व्यर्थ के काम हमसे करवाता है। तो ये बुद्धि को भी हमने, हमारी जो समझ है, हमारी जो, हमारा विजडम जो है, उसे हमें सुरक्षित रखना है और उसको पूरी बुद्धि से हमें परमेश्वर से प्रेम रखना है। इस बुद्धि को व्यर्थ कामों में व्यस्त नहीं करना, अपनी बुद्धि को ऐसे कामों में नहीं लगाना जिनका कोई रिजल्ट ही नहीं है। अगर है भी तो वो बेकार है, अगर है भी तो उसका परिणाम गलत है। ऐसी जगह अपनी बुद्धि को नहीं लगाना है। कहाँ लगाना है? परमेश्वर से प्रेम करने में। मैं कैसे परमेश्वर को प्रसन्न करूं? जैसे एक स्त्री इस खोज में रहती है कि अपने पति को कैसे प्रसन्न करे, वैसे ही हमें भी अपनी बुद्धि को यूज़ करते हुए परमेश्वर को प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए और पूरी बुद्धि से परमेश्वर से प्रेम करना चाहिए। रोमियो बारह अध्याय को अगर हम देखें और उसका एक और दो पद, तो वहाँ पर इस प्रकार से लिखा है, इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूँ कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ाओ, यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है। दूसरे पद में देखिए क्या लिखा है, और इस संसार के सदृश ना बनो, परंतु तुम्हारी बुद्धि के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम कर सको। बुद्धि का नया हो जाना कब? जब हम इस बुद्धि से समझ लेते हैं कि उद्धारकर्ता तो एक ही है और वह है प्रभु यीशु मसीह। हम उसे ग्रहण कर लेते हैं, हम उसे अपना निजी उद्धारकर्ता ग्रहण करके उसे अपना लेते हैं और क्या हो जाता है फिर? परमेश्वर की संतान बनकर हम उसके साथ रहने लगते हैं। तो ये, अ, यहाँ पर पौलुस बताते हैं दो पद में, और इस संसार के सदस्य ना बनो, परंतु तुम्हारी बुद्धि के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन भी बदलता जाए। Praise the Lord. आखिर में देखेंगे शक्ति के विषय में, जो ताकत परमेश्वर ने हमें दी है। दाऊद, अ, सॉरी संत पौलुस कहते हैं कि जो मुझे सामर्थ्य देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। फिलिप्पियों के पत्री चार अध्याय उसके तेरह पद में लिखा है कि जो मुझे सामर्थ्य देता है, शक्ति देता है, बल देता है, उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ। तो कौन देता है हमें सामर्थ्य? क्या हमारे पास इतनी शक्ति है कि हम अपनी सामर्थ्य को खुद तैयार करें? नहीं, हमें शक्ति देता है परमेश्वर। काम करने की शक्ति परमेश्वर देता है, चलने की शक्ति परमेश्वर देता है, बोलने की शक्ति परमेश्वर देता है, सोचने की शक्ति परमेश्वर देता है और कमाई करने की शक्ति परमेश्वर देता है।
वचन प्रचार करने की शक्ति परमेश्वर देता है। और ये सामर्थ किस लिए देता है? ताकि हम पूरी सामर्थ्य से, पूरी शक्ति के साथ हम परमेश्वर से प्रेम रखें। Praise the Lord. हम इन चारों बातों को याद रखें। ये रहस्य है इस आज्ञा का जो यीशु मसीह ने हमको बताई है। मरकुस 12 अध्याय और उसके 30 पद में लिखा है कि तू प्रभु अपने परमेश्वर से सारी, सारे मन से, सारे प्राण से, सारी बुद्धि से और सारी शक्ति से प्रेम रखना। ये प्रेम, ये आज्ञा परमेश्वर की है, प्रभु यीशु मसीह की आज्ञा है। इसको हमें निगलेक्ट नहीं करना, इसे हमें इग्नोर नहीं करना। हम इन चारों बातों को प्रभु, प्रभु परमेश्वर के लिए झोंक दें, पूरी रीति से हम उसी से प्रेम करें, क्योंकि संसार तो मतलब ही प्रेम करता है, लेकिन निस्वार्थ प्रेम, अगापे प्रेम वो परमेश्वर का है। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कोई नया, कुछ नया सीखा है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिएगा और बताइएगा कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। Praise the Lord. आज ट्रू पल्स में जो सवाल है वो है कि रानी एस्तर का एक और नाम है, वो नाम क्या है? डिस्क्रिप्शन में जाइए, क्लिक कीजिए और जान लीजिए वो नाम कौन है। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को फैलाने की। बहन एस्तर और बहन रेखा आपके लिए तैयार हैं हर समय प्रार्थना करने के लिए। ज़रूर कॉल कीजिए और प्रार्थना करवाइए। मैं आपसे गुजारिश करता हूं, यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और नया वीडियो बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बात कीजिए और मुझे बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नया संदेश लेकर एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और इस आज्ञा के विस्तार को और आगे बढ़ाइए। Praise the Lord.